पिछले लगभग तीन हफ्ते से विश्वविद्यालय के अंदर जो घटनाक्रम चला है और उसके साथ साथ जिस तरीके से सुनियोजित तरीके से एसएफआई के ऊपर हमला किया जा रहा है और छात्र आंदोलन जो विश्वविद्यालय के अंदर जिसका एक इतिहास रहा है, आज तक जितने भी फर्जीवाड़े विश्वविद्यालय के अंदर हुए हैं, जितने भी घोटाले विश्वविद्यालय के अंदर हुए हैं, एसएफआई ने उन घोटालों को उजागर करने का काम किया है। और अभी भी आपने देखा होगा कि पिछले लगातार जो एक महीने के अंदर पहले आउटसोर्स का जो मुद्दा विश्वविद्यालय के अंदर आया था, तेईस पोस्टें लगभग 7 करोड़ का जो ठेका एक जो है बीजेपी आरएसएस से जुड़े हुए जो उनके नेता हैं उनको जो है दिया गया है। इसके साथ साथ एमसीए के अंदर भी आपने देखा होगा कि वहां पर किस तरीके से पीएचडी के अंदर एक जो है फर्जी एडमिशन होती है, बिना एडवर्टाइजमेंट के जो वहां पर एक छात्रा को जो उसके अंदर अनुमति दी जाती है। इससे पहले भी विश्वविद्यालय के अंदर जो है दस प्रतिशत फीस बढ़ोतरी का प्रस्ताव लाया गया। इसके साथ साथ एमकॉम के अंदर एक जो है बहुत बड़ा घोटाला हुआ था, आईसीडीओएल के अंदर जो है इक्कीस करोड़ का घोटाला हुआ था। ये सारे घोटाले और इसके खिलाफ जो एसएफआई ने एक विश्वविद्यालय के अंदर आंदोलन किया था और उसमें लगातार जो छात्रों की भागीदारी थी, उससे कहीं ना कहीं विश्वविद्यालय अथॉरिटी जो बैकफुट पर थी और उसने सुनियोजित तरीके से एसएफआई के ऊपर हमला किया है। एमसीए के अंदर जो भर्ती हुई, एमसीए के अंदर पीएचडी के अंदर जो भर्ती हुई, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। आईसीडीओएल के अंदर जो प्रोस्पेक्टस घोटाला हुआ उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। विश्वविद्यालय के अंदर प्राध्यापक जो है लड़ाई के अंदर शामिल है, हॉस्टलों के अंदर तोड़फोड़ हो रही है, उसके ऊपर कोई कमेटी नहीं बन रही है, उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो रही। लेकिन जब एसएफआई इन मुद्दों को लेकर विश्वविद्यालय के अंदर लगातार आंदोलन कर रही है तो उनके लोगों को जो है एसएफआई के जो हमारे लोग हैं उनको जो है बैज बियर करने के नाम पर जो है विश्वविद्यालय से रस्टिकेट किया जा रहा है, जो कि हमारे लोकतांत्रिक अधिकार के ऊपर हमला है। हम जो है एसएफआई के जो बैनर तले इस आंदोलन को और मजबूत करेंगे। अगर हमारी जो मांगे हैं कि विश्वविद्यालय के अंदर जो लोग एबीवीपी के, आरएसएस के और उनके जो प्राध्यापक है वो जो लड़ाई के अंदर शामिल थे, जब तक उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होती है, एसएफआई इस आंदोलन को इसी तरीके से आगे मजबूत करती रहेगी। और इसके साथ साथ विश्वविद्यालय के अंदर जो तमाम तरीके के घटनाक्रम हुए हैं, घोटाले हुए हैं, उनके ऊपर जो है जब तक कोई जो है निष्पक्ष जांच नहीं होती और दोषी लोगों के ऊपर कार्रवाई नहीं होती, तब तक ये जो है एसएफआई का आंदोलन इसी तरीके से आगे बढ़ेगा।